लास्ट वीक Infosys ने Buy Back अनाउंस किया एट 1750। अनाउंसमेंट के बाद हमें प्राइस में गिरावट देखने को मिली। अब ऐसा क्यों हुआ, ये मन में सवाल आ सकता है। तो आज इस वीडियो में मैं तीन चीजें डिस्कस करने वाला हूं। पहला तो है Buy Back, दूसरा है प्राइस ने इस तरीके से क्यों रिएक्ट किया ये देखेंगे, और तीसरा है आगे जाते हुए Infosys के प्राइस का ट्रेंड किस तरीके से बनेगा। ये सारी चीजें ताकि आप एक बढ़िया सा डिसीजन ले पाओ। मेरा नाम है Mandar Jamsandekar, आपका स्वागत है इस यूट्यूब सेशन में। इस सेशन की शुरुआत करते हैं Buy Back के साथ। Buy Back एक ऐसा होता है कि जहां पे कंपनी शेयर होल्डर से शेयर्स बाय कर लेती है, तो एक प्राइस डिसाइड होती है, एक्सेप्टेंस रेशियो डिसाइड होता है और उस पे आपसे कितने परसेंटेज शेयर्स कंपनी बाय करेगी ये डिसाइड होता है। लेकिन वो जो प्राइस होता है वो एक अच्छा प्राइस होता है, बेटर देन द मार्केट। और ऐसा क्यों? क्योंकि अगर मार्केट में अगर बेटर प्राइस हो तो वो Buy Back फेल हो जाएगा। समझ लीजिए कि एक कंपनी का प्राइस है 200 रुपया, मार्केट में 200 पे ट्रेड कर रहा है, और कोई कंपनी अगर आपको बोलता है मुझे 150 में बाय करना है, तो क्या आप टेंडर इन करोगे आपके शेयर्स? नहीं करोगे, क्योंकि आपका नुकसान है। आप मार्केट में बेचोगे तो ज्यादा फायदा होगा। इसलिए नॉर्मली जो Buy Back प्राइस होता है ये ऊपर का होता है अगर सक्सेसफुल होना हो तो, और उस केस में प्राइस भी ऊपर भाग लेता है। फिर शेयर होल्डर के हाथ में ये डिसीजन होता है कि देना है नहीं देना है। आपका कॉन्फिडेंस होगा अगर उस कंपनी पे और उस प्राइस पे, तो शायद आप नहीं दोगे। आपका नहीं है कॉन्फिडेंस, आपको अगर इसमें टेंडर इन करने में अगर प्रॉफिट हो रहा है तो आप वैसा करोगे। तो एक तो ये इस तरीके का एक Buy Back हो गया जहां पे कंपनी शेयर होल्डर से शेयर्स बाय कर लेती है। अब दूसरा जो Buy Back होता है जो Infosys में हो रहा है, Infosys ये मार्केट से बाय करने वाला है। आप अगर शेयर होल्डर हो Infosys के तो आप आपके शेयर्स टेंडर इन नहीं कर सकते हैं इस Buy Back में। मार्केट से Infosys बाय करने वाला है और उसका जो मैक्स प्राइस का लिमिट है वो है 1750। तो अब आपको अगर शेयर्स बाय करने हो तो आप क्या कोशिश करोगे, ऊपर के भाव में लोगे या नीचे के भाव में लोगे? सीधी बात है, कोई भी नीचे के भाव में ही लेगा, क्योंकि ऊपर के भाव में अगर मैं लूं तो मुझे ज्यादा पैसा देना पड़ेगा। 1750 ये मैक्स लिमिट है, इसके ऊपर अगर प्राइस गया तो ये बाय नहीं करेंगे, ऐसा ये Buy Back ऑफर है। एक तो ये बात है कि जिससे मार्केट डिसअपॉइंट हुआ और इसलिए दो अनाउंसमेंट वेडनेसडे को हुआ, मंडे से ही ये प्राइस ने डिस्काउंटिंग स्टार्ट कर दिया। आप यहाँ पे चार्ट पे देख सकते हैं। तो जो फॉल स्टार्ट हुआ वो मंडे से ही स्टार्ट हुआ, फोर्टीन सिक्सटी, फोर्टीन सेवेंटी के आसपास प्राइस ट्रेड कर रहा था और वहां से ये थर्टीन ट्वेंटी तक नीचे आया पिछले वीक में। तो ये जो Buy Back है, एक Buy Back होता है कि जब कंपनी शेयर होल्डर से बाय कर लेती है, और ये Buy Back है जब कंपनी मार्केट में से शेयर्स बाय करने वाली है। ये हुआ पहला पॉइंट। अब दूसरा पॉइंट है कि प्राइस गिरा क्यों? तो जैसे मैंने कहा कि आपसे नहीं बाय करने वाला है, मार्केट से बाय करने वाला है। ये जब मार्केट को पता लगा प्लस मैक्स लिमिट 1750 का है। डिसअपॉइंटमेंट पहला रिएक्शन होता है, उस तरीके का एक रिएक्शन हमें लास्ट वीक में देखने को मिला, तो प्राइस ने रिएक्ट कर दिया। अब क्या ये प्राइस और गिरेगा? तो ऐसे फिलहाल तो नहीं लग रहा है। आप अगर ये चार्ट यहाँ पे देख लो आ, तो यहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा। ये आ, ये तो शॉर्ट टर्म चार्ट है, मैं आपको लॉन्ग टर्म चार्ट भी दिखा देता हूं। ये देखिए, ये लेवल्स पे 1320 1300 के लेवल्स पे सपोर्ट है, ये ब्रेक कर देता है तो 1250 1240 के आसपास तो ये वाला कितने सपोर्ट से देख सकते हैं आप, फरवरी मार्च ये जो लोज हैं ये सपोर्ट्स बनते हैं। तो राइट फ्रॉम 1320 टू 1240 प्राइस में सपोर्ट्स हैं, तो इसके नीचे गिरेगा ऐसे फिलहाल तो नहीं लग रहा है। ये हुआ दूसरा पॉइंट। अब तीसरा पॉइंट, आगे जाते हुए Infosys किस तरीके से ट्रेड करेगा, अब उसके लिए हम देखेंगे इसका मंथली चार्ट और फिर फिर से आते हैं डेली चार्ट पे। अब ये देखिए, यहाँ पे मैंने ये मंथली कर दिया इस चार्ट को। अब अगर ये मूव देखो लेटेस्ट वाली, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये यहाँ पे एक लो इसने किया था मार्च 20 में और ये लो था 509 का। ये लो करने के बाद पिछले एक साल से ये स्टॉक एक अप ट्रेंड में बना हुआ है। तो 500 से ये स्टॉक ऊपर में 1477 तक चला, सो 1500 के आस, यानी इसमें रिटर्न कितना बना, 300% रिटर्न। कितने दिन में? एक साल में। क्या ये out of the box business है? नहीं है, लॉटरी नहीं लग गई है। तो फिर ये स्टेडी वाला बिजनेस है, जो बिजनेस स्टेडी ग्रो होता है। अब इसने एक साल में इस स्टॉक ने हमें 300% का रिटर्न यहाँ पे इसने जनरेट करके दिया है। अब इतना रिटर्न जब जनरेट करता है तो कोई भी स्टॉक एक कंसोलिडेशन से गुजरता है, कंसोलिडेशन नहीं तो करेक्शन। अब ये कैसे डिसाइड होगा कि ये कंसोलिडेशन में जाएगा या करेक्शन में जाएगा? अगर प्राइस रनअप हुआ है और प्राइस बिजनेस से भी ज्यादा रन हुआ है तो उस केस में जो एडजस्टमेंट होता है प्राइस और बिजनेस का, उस केस में करेक्शन हमें देखने को मिलता है। तो प्राइस एडजस्ट हो जाता है वो बिजनेस के हिसाब से। जिस केस में बिजनेस के साथ प्राइस मूव हो रहा है, बिजनेस अच्छा है, स्टेडी बिजनेस है, आगे जाते हुए भी स्टेडी रहने वाला है, उस केस में अंडर करंट जो होता है ये पॉजिटिव होता है और इसलिए वो स्टॉक एक कंसोलिडेशन से गुजरता है। अब इस केस में अगर आप देखो तो पिछले एक साल में 300% का रिटर्न इसने जनरेट किया और अब ये जो करंट लेवल्स है 1400 और उसके ऊपर, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सेलिंग है। ये रेजिस्टेंस ये महीने का नहीं है, पिछले चार महीनों से जब कब ये 1390 के ऊपर जाने यानी 1400 के आसपास जाता है तब वहां पे रेजिस्टेंस बनता है। या ये देख सकते हैं आप, तो जैन में बना, उसके बाद ये मार्च में बना और अब फिर से एक बार अप्रैल में बन रहा है। तो ये स्टॉक अभी लॉन्ग टर्म चार्ट पे ऐसे लग रहा है कि ये कंसोलिडेशन से गुजरना चाहिए। 1400 और 1480 के बीच में इसमें रेजिस्टेंस बनेगा। 1320 से लेके ये जो इसके लोज हैं ट्वेल्व थर्टी ये सपोर्ट बैंड बनेगा इस स्टॉक के लिए। सो ट्वेल्व थर्टी और फोर्टीन एटी ऐसा एक रेंज हो सकता है इस स्टॉक के लिए। और ये कितने दिन रहेगा इस रेंज में, तो कोई भी स्टॉक जब एक कंसोलिडेशन में से गुजरता है और ऐसी बड़ी मूव के बाद, तो वन टू थ्री इयर्स का कंसोलिडेशन होता है। अच्छे अच्छे स्टॉक्स में ऐसा देखने को मिला, Infosys में भी देखने को मिला इसके पहले। तो लॉन्ग टर्म चार्ट पे तो हमें ये बता रहा है कि ये कंसोलिडेशन से गुजरना चाहिए। शॉर्ट टर्म चार्ट पे फिर से आ जाते हैं तो ये एक सपोर्ट बनेगा और ये जो हाई है रेजिस्टेंस बनेगा। सो 1230 और ऊपर में 1480 ऐसा इस स्टॉक का एक रेंज रहेगा for the next minimum one year. अगर ये लेवल्स ब्रेक होती हैं तो व्यू चेंज भी होगा और उस केस में हमने इसे रिव्यू भी करना चाहिए, लेकिन फिलहाल तो ऐसे लग रहा है कि ये स्टॉक इस कंसोलिडेशन में से गुजरेगा। ये लेवल्स का यूज करके आप एक पोजीशन जरूर बना सकते हैं, लेकिन ध्यान में रखिए पोजीशन सपोर्ट पे बननी चाहिए, नहीं तो रेजिस्टेंस के आसपास बननी चाहिए। अगर लॉन्ग ट्रेड लेना हो तो वो सपोर्ट पे लेना चाहिए, नहीं तो रेजिस्टेंस ब्रेक होने के बाद लेना चाहिए। उस केस में आपका जो स्टॉप लॉस होता है वो सबसे नजदीक होता है, रिस्क जो होती है वो मिनिमम होती है। अगर बीच में आप ट्रेड लेते हो तो रिस्क बढ़ जाता है, क्योंकि दोनों लेवल्स दोनों साइड पे दूर पे होती है, डिस्टेंस पे होती है, इसलिए रिस्क आपकी बढ़ जाती है। तो ये हुआ आगे जाते हुए Infosys का प्राइस का ट्रेंड। मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो से सीखने को मिलता है कि इस तरीके से ये बेनिफिट करते हैं। इस वीडियो के कमेंट्स में जरूर लिख के भेजिए। आपने अगर मेरा मेंटरशिप प्रोग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो कर लीजिए, यहाँ पे मेरा नंबर आ जाएगा, इस नंबर पे आपका इंटरेस्ट मुझे व्हाट्सएप मैसेज कीजिए, मेरी टीम आपके कांटेक्ट में आ जाएगी और आपको तुरंत एनरोल करा लेगी। आप कोई भी अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करोगे। मैं आशा करता हूं कि ये भी वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो इसे थम्स अप दीजिए, आपके दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। आपने मुझे इस वीडियो में ज्वाइन किया इसलिए आपका धन्यवाद। आपका Mandar Jamsandekar.